हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है dr amit maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है। फ्रेंड्स, आज जिस विषय पर मैं बात करने वाला हूं ना, वो विषय बड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है अगर आप फ्यूचर में अपनी वेल्थ बढ़ाना चाहते हैं, अपने बिजनेस को एक्सपेंशन पर ले जाना चाहते हैं, अपनी मनी की पावर को बढ़ाना चाहते हैं और एक रिच पर्सनैलिटी बनना चाहते हैं, तो हमें समझना होगा power of compounding. ऐसा हम क्या करें कि हमारा पैसा भी हमारे लिए काम करे। ये मूवी तो आपने देखी होगी, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कमेंट बॉक्स में लिखकर इसका नाम बताएं। इस मूवी में तीन कैरेक्टर हैं, सुधीर, विनोद और लल्लन सिंह। आप कहेंगे क्या सर आपने ये मूवी नहीं देखी क्या? सुधीर, विनोद और लल्लन सिंह है इसमें। फ्रेंड्स, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि सुधीर, विनोद और लल्लन सिंह हो, जय वीरू और गब्बर हो, या Farhan, Rancho और Raju हो। फर्क इस बात से पड़ता है कि आपकी सेविंग की हैबिट्स क्या है, आपकी अर्निंग की हैबिट्स क्या है और सेविंग को आप किस तरह से इन्वेस्ट करते हैं। अगर सही तरीके से इन्वेस्ट करेंगे ना, तो आप देखेंगे कि एक ही समय पर एक जैसे दोस्तों ने कुछ काम किया, कुछ अर्निंग की, किसी ने सेविंग की, किसी ने investing की और किसी ने अपने पैसे का केवल एंजॉय किया, तो लाइफ बिल्कुल आने वाले समय में बदल जाने वाली है। इसी बात का एग्जाम्पल मैं यहाँ प्रूव करने वाला हूं कि अगर आपने सही तरीके से अर्निंग के साथ साथ सेविंग करना शुरू किया और सेविंग को सही तरीके से इन्वेस्ट करना शुरू किया, तो power of compounding आपके पैसे को कई गुना बढ़ा देगी। इस बात को मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूं। तीन दोस्त हैं, Rancho, Farhan और Chatur. आप कहेंगे सर दोस्त में जो Raju था वो कहां गया? तो Raju का ट्विस्ट भी आपके सामने आने वाला है और आप बताएंगे कि Raju की लाइफ कहां पहुंचने वाली है। अब Chatur भी तो इन्हीं का दोस्त था यार, और Chatur का एक और नाम था, वो नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि 3 Idiots मूवी में Chatur का क्या नाम था, मुझे अभी याद नहीं है, आप लिख के बताओ। तो तीन दोस्त हैं, Rancho, Farhan और Chatur. तीनों की जो अर्निंग है ना बिल्कुल डिफरेंट है। कहते हैं ना कि आप चाहे एक ही कॉलेज से पास आउट हो, अगर आपकी काबिलियत में अंतर है तो आपको अलग अलग सैलरी पैकेज मिलने वाला है। और इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आप क्या कमाते हैं, भविष्य में आपकी कीमत क्या होगी, वो इस बात पर निर्भर करेगा कि कैसे आप सेविंग करते हैं और उस सेविंग को कैसे इन्वेस्ट करते हैं। ठीक है, तो Rancho जो था वो थोड़ा सा गरीब था, देखने में भी थोड़ा ऐसा लगता था कि पता नहीं क्या कर पाएगा लाइफ में, किसी को उसके ऊपर कॉन्फिडेंस ही नहीं था कि ये कुछ कर लेगा, सबको लगता था एक फनी बॉय है। Farhan थोड़ा सीरियस था क्योंकि कहते ना पापा नहीं मानेंगे, इसको हमेशा एक ही प्रॉब्लम थी कि मैं कोई भी काम करूँगा ना पापा नहीं मानेंगे, तो ये पापा नहीं मानेंगे, इसने अपनी लाइफ में थोड़ा सा सीरियसनेस दिखाया।
अब्बा नहीं मानेंगे।
और Chatur, क्योंकि इसका नाम ही है Chatur, ये अपने आगे तो किसी को समझता नहीं है। कॉलेज में भी इसको लगता था कि कॉलेज का सबसे फर्स्ट रैंक होल्डर यही बनने वाला है।
मैं सक्सेसफुल बन के दिखाऊंगा।
Chatur का नाम क्या है मुझे जरूर बता देना कमेंट बॉक्स में। एक और इसका नाम है जिसके दोस्त उसको पुकारा करते थे। तो Rancho की सैलरी है या मंथली इनकम है बीस हजार। Farhan थोड़ा सा बहुत सीरियस था कि भाई परिवार भी पालना है, Rancho तो मस्त आदमी था। Farhan को लगता था यार फैमिली भी पालनी है, घर बार भी देखना है, माता पिता का सपना भी पूरा करना है, और मैं कुछ करूंगा तो पिताजी मानेंगे नहीं। तो Farhan की जो सैलरी लगी वो फिफ्टी थाउजेंड।
और Chatur जो बहुत चतुर था उसकी सैलरी थी एक लाख रुपए। फ्रेंड्स, एक बात को ध्यान से समझ लीजिएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आप कितना पैसा कमाते हैं, आपकी हैबिट्स डिसाइड करेंगे कि भविष्य आपका कैसे होने वाला है। ये मान लेते हैं कि सैलरी का लेवल कुछ भी हो, सबकी सेविंग जो थी ना वो फोर्टी परसेंट थी। तो Rancho ने फोर्टी परसेंट बचाया, मतलब आठ हजार रुपये पर मंथ ये सेविंग करता था। वहीं Farhan भी कहता है यार Rancho अगर फोर्टी परसेंट कर रहा है तो मेरी सैलरी ज़्यादा तो मैं ज़्यादा बचा लूंगा, वो भी फोर्टी परसेंट मतलब बीस हज़ार सेविंग करने लगा। और Chatur को लगता है अरे तुम दोनों जितना पैसा कमाते हो ना उतने ज़्यादा पैसे तो मैं वैसे ही कमा लेता हूँ, तो वो सेविंग करता ही नहीं था, उसकी सेविंग थी जीरो। देखते हैं भविष्य में इसका क्या फर्क पड़ेगा। लेकिन Rancho में और Farhan में ना एक डिफरेंस था कि Rancho कहता है कि पैसे को ऐसे इन्वेस्ट करो कि आपका पैसा भी आपके लिए काम करे, और ये हमेशा कहता है अब्बा नहीं मानेंगे, अपना पैसा अपने पास संभाल के रखो। तो Rancho ने क्या किया, पैसे को इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया और Farhan ने अपना पैसा अपने पास रखना शुरू कर दिया। अगर बीस हजार रुपए हर महीने Farhan अपने पास बचा के रख रहा है तो एक साल बाद उसके पास दो लाख चालीस हजार रुपए हो जाएंगे। लेकिन Rancho उस पैसे को अपने पास ना रखकर शेयर मार्केट में या ऐसी ऑप्शंस में इन्वेस्ट करता था जहां पर उसको अच्छा रिटर्न मिले। आज ना पाँच सात परसेंट, आठ दस परसेंट तो कई जगह रिटर्न मिल जाती है। हम बात करते हैं शेयर मार्केट की। अगर शेयर मार्केट में सही तरीके से investing की जाए ना तो अट्ठारह बीस परसेंट का रिटर्न लेना कोई बड़ी बात नहीं है। तो मान लेते हैं कि एटीन परसेंट का रिटर्न मिला इसको पहले साल और लगातार इसी रेशो से इसका पैसा ग्रो कर रहा है, तो एक साल बाद इसका पैसा हुआ, क्योंकि सेविंग बहुत छोटी है, है तो फोर्टी परसेंट पर बीस हजार का आठ हजार, और ये करता है बीस हजार रुपए सेविंग, मतलब जितने ये कमाता है उतने तो ये सेव ही कर लेता है। फाइन। और Chatur कहता है कि तुम दोनों जितना मिलके कमाते हो ना उससे ज्यादा मेरी अर्निंग है और मेरी लाइफ बड़ी मजेदार रहने वाली है। तो इसकी जो अर्निंग हुई एक साल बाद एटीन परसेंट। आप ना एक कैलकुलेशन करना, power of compounding जब कैलकुलेट करते हैं ना तो compound interest कैलकुलेटर गूगल पर सर्च करना, सेकंड रिजल्ट में आपको शो करेगा एक कैलकुलेटर, वहां आप डालना आठ हजार रुपये पर मंथ अगर मैं सेव करता हूं तो एक साल बाद अट्ठारह परसेंट से मेरा अमाउंट कितना हो जाने वाला है, वो हो जाएगा एक लाख चार हजार तीन सौ तीस रुपए, जबकि इसके पास कितने दो लाख चालीस हजार रुपए और इसके पास जीरो। सेकेंड ईयर क्या होगा, second year same eight thousand per month invest करता जा रहा है। और एक बात का और फर्क आप समझ लीजिएगा, जैसे जैसे आपका अनुभव बढ़ेगा, आपकी सैलरी बढ़ेगी, आपकी अर्निंग कैपेबिलिटी बढ़ेगी, तो हम ये मानते हैं कि अगले लंबे समय तक सैलरी यही रहने वाली है। सेकेंड ईयर में इसका अमाउंट हो जाएगा दो लाख उनतीस हजार अड़सठ रुपए, दो लाख तीस हजार मान लेते हैं, और यहां पर चार लाख अस्सी हजार रुपए और यहां पर जीरो, क्योंकि वो लाख रुपए महीना अच्छे से एंजॉय करता है, अच्छे फ्लैट में रहता है, अच्छी गाड़ी का इस्तेमाल करता है, अच्छी अच्छी जगह घूमने जाता है, फॉरेन ट्रिप करता है। उसको लगता है कि हमेशा मेरे लाख रुपए सैलरी रहने ही वाली है और पॉसिबिलिटी हुई तो इससे आगे बढ़ेंगे, उसको थोड़ी पता लॉकडाउन भी लग जाएगा। फाइन। तो आगे चल के देखते हैं। अब यहां पर आप पूछना सर Raju क्या करेगा, तो मैं आपसे पूछूंगा Raju का क्या रोल रहेगा इन सभी तीनों को दो, तीनों दोस्तों को देखते हुए। तो Rancho ने जो इनकम कमाई थी बीस हजार, आठ हजार सेविंग की थी, फर्स्ट ईयर इतना हो गया, सेकंड ईयर इतना हो गया, फिफ्थ ईयर जब कैलकुलेशन की गई तो Rancho की जो इन्वेस्टमेंट है वो सात लाख सत्तर हजार के आसपास हो गई, जबकि यहां पर चार लाख अस्सी हजार से बारह लाख रुपए हो गई, है ना। फिर पांच साल बाद, मतलब और दस साल जब हो गए, दस साल बाद इसकी इनकम हो गई छब्बीस लाख तीन हजार दो सौ सत्तावन रुपए और यहां पर चौबीस लाख। आप देखिए यहां बहुत कम डिफरेंस है, ये सिर्फ आठ हजार रुपए की सेविंग करता है और ये बीस हजार की सेविंग करता है। उसके बाद भी दस साल बाद लगभग आसपास बराबर है। पंद्रह साल बाद जब इन्वेस्टमेंट देखी गई तो इसकी इन्वेस्टमेंट हो गई बहत्तर लाख चौवालीस हजार नौ सौ छियानवे, बहत्तर लाख पैंतालीस हजार और इसकी छत्तीस lakh. Friends, power of compounding एक बात को बताती है कि जैसे जैसे समय आगे बढ़ता जाएगा आपकी power of compounding जो इंटरेस्ट है ना, पावर है, वो कई गुना मल्टीप्लाई होना शुरू हो जाएगी। यहां पर आप देखिए इससे ज्यादा पैसे जो थे ना वो Rancho के बन गए, क्योंकि Rancho हमेशा से इंटेलिजेंट था। Farhan सोचता था कि Rancho तो थोड़ा ऐसे ही है, पता नहीं फर्स्ट आएगा नहीं आएगा, पता नहीं पास भी होगा नहीं होगा, है ना। और Chatur तो अपने आप में चतुर था ही, Chatur की अर्निंग हमेशा वो अपने ऊपर स्पेंड करता रहा, इसीलिए उसकी जो सेविंग थी वो जीरो रही। बीस साल बाद एक करोड़ चौरासी लाख सत्तर हजार आठ सौ पैंतीस हो गए और इसके अड़तालीस लाख रुपए। अगर आप यहां ध्यान से देखेंगे ना तो Rancho ने, Rancho ने जो इन्वेस्टमेंट की है वो कितनी है, टोटल बीस साल में उन्नीस लाख बीस हजार रुपए, सिर्फ उन्नीस लाख बीस हजार रुपए Rancho ने सेव किए हैं, जबकि Farhan ने सेव कर दिया अड़तालीस लाख। डिफरेंस देखिए कि जो उन्नीस लाख बीस हजार है वो एक करोड़ चौरासी लाख रुपए हो गए और अड़तालीस लाख अड़तालीस लाख ही रहे। और अगर आप सेविंग नहीं करते तो जीरो हो जाएंगे। इस सारी ऑब्जर्वेशन को ना Raju भी देख रहा था, क्योंकि Raju को अपनी बहन की शादी भी करनी है, Raju को अपने पिताजी का इलाज भी करवाना है और घर की जो छत टपक रही है उसको भी मेंटेन कराना है। तो Raju ने इन सभी को शुरुआत से ऑब्जर्व करना शुरू किया। उसने कहा इन सबको देखता हूं, अगर मेरी इनकम सिर्फ पचास हजार रुपये ही है ना और मुझे फोर्टी परसेंट बचाना है, तो इस फोर्टी परसेंट की जो बचत हुई मेरी बीस हजार रुपये हो गई। तो थोड़ा सा तो मैं Rancho की तरह बनूंगा, ताकि लाइफ में ना टर्निंग पॉइंट कभी भी आ सकता है। कह रहे कि अगर आप एक ही जगह इन्वेस्ट करोगे तो जीरो भी हो सकता है, एक ही जगह इन्वेस्ट करोगे तो बढ़ भी सकता है। उसने डिफरेंट डिफरेंट वर्टिकल्स पर काम करना शुरू किया। Raju ने कहा ये जो मेरे बीस हजार रुपए है ना, उनमें से दस हजार रुपए तो मैं Rancho की तरह लगाऊंगा, क्योंकि मैं Rancho से बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड हूं। और मुझे ये भी पता है कि Farhan जो है ना यार, बड़ी सेफ लाइफ जीता है और हर बार ही सोचता है अब्बा नहीं मानेंगे, तो उसके बावजूद भी मैं इसमें से पांच हजार रुपए केवल अपने पास इकट्ठा करता रहूंगा और बाकी के जो बचे पांच हजार है ना, उससे Chatur की तरह लाइफ को एंजॉय करूंगा। यहां भी अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये Rancho के आसपास आके स्टैंड करता होगा या इन दोनों के एवरेज के आसपास स्टैंड करता होगा। तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितनी अर्निंग करते हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि आपकी सेविंग हैबिट्स क्या हैं और आपकी investing हैबिट्स क्या हैं। power of compounding लंबे समय में आपके पैसे को कई गुना मल्टीप्लाई कर सकती है। दूसरा, आप लोगों के मन में एक प्रश्न होना चाहिए, या कई सारे लोग अभी कमेंट में लिखना शुरू कर देंगे, अरे सर मेरी एज तो तीस साल है, अब क्या मैं पचास साल का बुढ़ा होकर करोड़ों रुपए इकट्ठे करूंगा? तो मैंने आपसे कब कहा कि आपकी अर्निंग केवल, आपकी सेविंग केवल, इनकम केवल बीस हजार रुपए रहेगी?
अरे जैसे जैसे आपका अनुभव बढ़ेगा, बीस हजार से आपकी इनकम तीस हजार हो गई, चालीस हजार हो गई, पचास हजार रुपये हो गई, आप आठ हजार सेव करते थे, फिर आप दस हजार सेव करने लगे, फिर आप बीस हजार सेव करने लगे, आपकी सेविंग भी तो बढ़ने लगी। और कहीं से आपको एक इंस्टेंट मनी मिल जाती है तो उसको आपने भी उसको भी इन्वेस्ट कर दिया। कई बार ऐसा देखा गया कि भाई कोई पुरानी प्रॉपर्टी बिक गई या कहीं से दादाजी का कोई पैसा मिल गया, वो पैसा भी तो एक साथ इन्वेस्ट कर दिया। उसकी compounding जब कैलकुलेट करेंगे ना तो आपको लाइफ में दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अब ये सारी बात सुनने के बाद ना कई लोगों के मन में एक प्रश्न होगा, सर आपने बता दिया अठारह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, अठारह परसेंट का रिटर्न कहाँ मिल रहा है? अठारह परसेंट का रिटर्न और उससे कई गुना ज्यादा रिटर्न आपको बिजनेस में भी मिल जाता है। आपका बिजनेस अगर सही तरीके से सेट हो जाए ना तो आप बिजनेस में कितनी भी ग्रोथ हासिल कर सकते हैं। अठारह बीस परसेंट तो कुछ भी नहीं है। कई कंपनीज में देखा गया कि hundred percent, two hundred percent, three hundred percent, five hundred percent, thousand percent का रिटर्न मिल जाता है। ये तो डिपेंड करता है कि आप क्या निर्णय कब और कैसे लेते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, फिर भी अगर आप शेयर मार्केट के बारे में समझना चाहते हैं तो मैंने शेयर मार्केट से रिलेटेड पूरी की पूरी सीरीज स्टॉक मार्केट मिलेनियर आपको यूट्यूब पर बना कर दिया है। उसका लिंक जो है ना वो आपको आई बटन में मिल जाएगा, वहां प्रेस करो, उस पूरी सीरीज को ध्यान से देखो। फ्रेंड्स, अगर एंटरटेनमेंट के लिए अगर आप चीजों को देख रहे हैं और समझ रहे हैं तो समझ लीजिए लाइफ में कुछ भला होने वाला नहीं है। जरूरत है चीजों को सीखकर समझकर अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करने की। स्टॉक मार्केट मिलियनेयर की इस सीरीज में ना मैंने आपको सारी चीजें एक्सप्लेन किया, मतलब एक demat account के खुलने से लेकर शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने तक, और इन्वेस्ट करने के साथ साथ कैसे आप समझेंगे कि फंडामेंटल एनालिसिस क्या होते हैं, टेक्निकल एनालिसिस क्या होते हैं, एसआईपी क्या होता है, इन्वेस्ट करते समय निफ्टी क्या है, बैंक निफ्टी क्या है, ईटीएफ क्या है, जितनी भी तरीके के टर्म्स होते हैं, और किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले उस कंपनी की ग्रोथ को कैसे चेक करना है, उसके सारे रेशोज क्या हैं, जैसे पी रेशो क्या है, पीबी रेशो क्या है, रिटर्न ऑन इक्विटी क्या है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड क्या है, हर चीज जो शेयर मार्केट के बारे में आप समझना चाहते हैं वो वहां दी हुई है। चीजों को अच्छे से सीखें। और बहुत सारे लोग ना टिप्स पर बिलीव करते हैं, कोई बता दे चार पांच शेयर बढ़िया से। फ्रेंड्स, जिसने चार पांच शेयर बताए ना उसने अपनी योग्यता के आधार पर बताए हैं। अगर आप ही अपने अंदर वो काबिलियत जनरेट कर लेंगे तो आप खुद निर्णय ले पाएंगे कि कौन सी कंपनी आपके लिए बेहतर होगी। इसीलिए आई बटन पर जो सीरीज मैंने पूरी दी हुई है ना, उस सीरीज को ध्यान से देखें, समझें, अपने नोट्स बनाएं और अपने पैसे की पावर को ना वेस्ट ना करें, सही तरीके से इन्वेस्ट करें। अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो उस प्रश्न का पहले तो सॉल्यूशन आपको गूगल दे देगा। गूगल पर आप सर्च कीजिए compound interest कैलकुलेटर, और आप जितना भी पैसा चाहना चाहते हैं प्राप्त करना पहले वो लिख लीजिए, उसके हिसाब से कितना इंटरेस्ट आपको मिलना चाहिए, तो कितना पैसा आपको हर महीने इन्वेस्ट करना है। जरूर थोड़ी कैलकुलेशन यहां से करेंगे। जैसे Rancho ने कहा कि मुझे 20 साल बाद लगभग एक करोड़ चौरासी लाख रुपए चाहिए, तो मुझे कितने सेव करने चाहिए और कहां इन्वेस्ट करने चाहिए, तो ये कैलकुलेशन भी आप कर सकते हैं। फिर भी कोई प्रश्न रह जाए ना तो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में लिखो। और हां, ये जरूर बताना इस मूवी का नाम क्या है और जो Chatur है इसका दूसरा नाम क्या है, और आपके हिसाब से अगर Raju होता तो वो कहां और कैसे कैसे इन्वेस्ट करता, ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताना।
बिजनेस से रिलेटेड आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है तो पहले तो उस प्रश्न का जवाब आपको इस यूट्यूब वीडियोस पर मिल जाने वाला है। फिर भी कोई प्रश्न आपके मन में रहता है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, हमारी टीम आपको सपोर्ट करेगी। आने वाले वीडियोस में आपके सवाल को हम जरूर कंसीडर करेंगे और उससे रिलेटेड वीडियोस बनाएंगे। कोई भी informative Video मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि Video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।